Hello everyone, welcome to relate chemistry. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं deuterium exchange reaction को, deuterium exchange reaction को। तो जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया friend, proton exchange reaction, proton exchange reaction. तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा दोस्तों कि प्रोटॉन जो है वो प्रोटॉन से एक्सचेंज हो रहा है, यही था इसमें। अब deuterium exchange reaction में दोस्तों जो हाइड्रोजन है या प्रोटॉन है वो ड्यूटेरियम से एक्सचेंज होता है दोस्तों। इसे ही हम लोग deuterium exchange reaction में देखने वाले हैं, है ना। तो deuterium exchange reaction involve the same mechanism as proton exchange reaction. ये प्रोटॉन exchange reaction की तरह ही इसका मैकेनिज्म होता है ड्यूटेरियम एक्सचेंज का। तो देखिए, in this process hydroxyl group proton या फिर hydrogen are exchange by deuterium, है ना। जो हाइड्रोजन है वो ड्यूटेरियम से एक्सचेंज होता है। In presence of deuterium oxide D two O, O H and N H two, इसे हम लोग एमीन ग्रुप भी कहते हैं। Proton undergo exchange with the deuterium S, है ना। तो सबसे पहले हम लोग हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम के एक्सचेंज को यहाँ पर देखेंगे। तो देखिए, ये है हमारा अल्कोहल और ये है दोस्तों ओ एच ग्रुप, इसमें है ये प्रोटॉन या हाइड्रोजन है, और ये है ड्यूटेरियम ऑक्साइड, है ना। और ये जो हाइड्रोजन है वो यहाँ से निकल जाता है और इसके जगह ये ड्यूटेरियम यहाँ पर अटैच हो जाता है दोस्तों। So, so that on addition of D two O the signal of hydroxyl proton disappear, disappear because the deuterium nucleus require different field strength for flipping resonance of alpha state and beta spin state, है ना। इसका क्या मतलब हुआ, ये क्यों डिसअपेयर होता है जो हाइड्रोक्सिल प्रोटॉन है उसका सिग्नल जो है वो? तो रीज़न ये है दोस्तों कि जो ड्यूटेरियम होता है उसका जो स्पिन होता है वो कितना आता है, इसका स्पिन का वैल्यू वन आता है, है ना, क्योंकि इसमें एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन होता है ना। और हाइड्रोजन के केस में इसका जो आई का वैल्यू होता है वो हाफ आता है दोस्तों। ये हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है। तो इसके कारण दोस्तों अब ये वन है तो इसके लिए फील्ड स्ट्रेंथ कुछ अलग होगा और इसके लिए हाफ है तो इसके लिए फील्ड स्ट्रेंथ कुछ अलग होगा दोस्तों। तो जैसे कि ये फ्रिक्वेंसी या जो भी, अ, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ है वो ये हाफ है हाइड्रोजन के लिए ही सब हम लोग यहाँ पर अरेंज करके रखे हैं, है ना। तो ये हाइड्रोजन है तो इसमें एक पर्टिकुलर, अ, जो एनर्जी है और जो पर्टिकुलर मैग्नेटिक फील्ड है वो हमें यहाँ पर दे रहे हैं दोस्तों। अब इसके जगह यहाँ पर ड्यूटेरियम आ गया तो इसका स्पिन जो है वो, इसका जो वैल्यू है स्पिन का वो वन है, न्यूक्लियर स्पिन का जो वैल्यू है वो वन है। तो इसके कारण दोस्तों यहाँ पर हम लोग जो एनर्जी दे रहे हैं वो सफिशिएंट नहीं रहेगा और जो हम लोग मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर दे रहे हैं वो भी सफिशिएंट नहीं रहेगा। इसके कारण जो, अ, सिग्नल आता है वो डिसअपेयर हो जाता है इस केस में।
यही रीज़न है कि ये जो सिग्नल है वो डिसअपेयर यहाँ पर हो जाता है। सिमिलरली यहाँ पर, अ, एमिन के केस में यहाँ पर होता है, तो देखिए यहाँ पर जो हाइड्रोजन है वो, अ, रिप्लेस, अ, एक्सचेंज हो जाता है ड्यूटेरियम के साथ, और सेम यही प्रोसेस होता है कि यहाँ पर भी जो है एमिन ग्रुप का जो प्रोटॉन है उसका सिग्नल भी डिसअपेयर हो जाता है। यहाँ तक क्लियर है। और इस टेक्निक का हम लोग क्यों यूज़ करते हैं दोस्तों, तो देखिए the technique commonly employed for detecting the presence of OH और NH group is called deuteration, है ना। तो ये मेनली OH और NH ग्रुप के डिटेक्शन के लिए ये जो टेक्निक है वो, अ, एम्प्लॉयड, अ, हो-, किया जाता है या इसका यूज़ किया जाता है। और प्रोटॉन एक्सचेंज रिएक्शन में, प्रोटॉन एक्सचेंज रिएक्शन जैसे हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया, तो इसमें OH, NH and SH ये ग्रुप का, अ, डिटेक्शन के लिए इस टेक्निक का हम लोग यूज़ करते थे, और specially OH and NH group के लिए हम लोग, अ, deuterium exchange reaction का यूज़ करते हैं। ये चीज़ क्लियर हुआ दोस्तों। तो ये हुआ दोस्तों deuterium exchange reaction. So I hope ये deuterium exchange reaction आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। So don't forget like, share and subscribe friend. Thank you friends, thank you for watching.